नमस्कार, bihar tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं Ashish Ranjan. Union Public Service Commission ने UPSC C S E दो हज़ार बाईस का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है। UPSC के रिजल्ट में बिहार का बोलबाला रहता है। इस बार बक्सर की garima lohia को दूसरा स्थान हासिल हुआ है, जो प्रदेशवासियों के लिए निश्चित रूप से खुशखबरी है। गरिमा की इस उपलब्धि पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें बधाई दी है। नीतीश कुमार ने उनके उज्जवल भविष्य की कामना की है। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि इस बार संघ लोक सेवा आयोग सिविल सेवा परीक्षा में टॉप फोर में लड़कियां ही रही हैं। उन्होंने टॉप फोर में स्थान प्राप्त करने वाली ishita kishor, garima lohia, उमा हराथियन एवं स्मृति मिश्रा को विशेष तौर पर बधाई देते हुए कहा कि यह बेहद खुशी की बात है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बक्सर की garima lohia ने देश में दूसरा स्थान प्राप्त कर राज्य का नाम रोशन किया है। देश की बेटियों की ये सफलता आधी आबादी को प्रेरणा प्रदान करेगी। फाइनल रिजल्ट में कुल नौ सौ तैंतीस कैंडिडेट नियुक्ति के लिए चयनित किए गए हैं। इनमें से तीन सौ पैंतालीस कैंडिडेट अनारक्षित, निन्यानवे ई डब्ल्यू एस, दो सौ तिरसठ ओ बी सी, एक सौ चौवन एस सी तथा बहत्तर एस टी कैटेगरी से हैं। एक सौ अठहत्तर कैंडिडेट की रिजर्व लिस्ट भी तैयार की गई है। आई ए एस पदों पर चयन के लिए एक सौ अस्सी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं। अब आपको टॉपरों की लिस्ट बता दें, जिसमें पहले स्थान पर ishita kishor हैं। garima lohia की बात करें तो बक्सर से हैं। उमा आरातियन चौथे नंबर पर, स्मृति मिश्रा हैं पांचवें नंबर पर, मयूर हजारिका हैं। ग्राफिक्स के जरिए हम आपको नाम बता रहे हैं। गहना नव्या जम्स जिन्होंने छठा स्थान हासिल किया है। वसीम अहमद भट्ट का नाम इसमें शामिल है सातवें नंबर पर। अनिरुद्ध यादव आठवें नंबर पर हैं। कनिका गोयल नौवें नंबर पर और राहुल श्रीवास्तव दसवें नंबर पर हैं। टॉप पोजीशन में इस बार लड़कियों ने बाजी मारी है। इस वर्ष सिविल सेवा परीक्षाओं में लड़कियों ने एक बार फिर से बाजी मारी। टॉप फोर पोजीशंस में लड़कियां काबिज हैं। टॉपर्स की पूरी लिस्ट आधिकारिक वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार पाँच सौ उनतीस कैंडिडेट ने इंटरव्यू दिया था। परीक्षार्थियों के मार्क्स लगभग पंद्रह दिन बाद जारी किए जाएंगे। UPSC सिविल सेवा परीक्षा के इंटरव्यू अठारह अप्रैल तक चले थे। इंटरव्यू राउंड की शुरुआत तीस जनवरी से हुई थी। मेंस परीक्षा में सफल होने वाले लगभग दो हज़ार पाँच सौ उनतीस उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। UPSC ने सिविल सेवा परीक्षा दो हज़ार बाईस के तहत आई ए एस, I P S समेत सर्विसेज के एक हज़ार ग्यारह पदों पर भर्ती निकाली थी। ऐसे बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए bihar tak.